नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 12 फरवरी सोमवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। मुंबई से दिल्ली जा रहे एक करोड़ सत्ताईस लाख के दुग्ध पाउडर से भरे ट्रक को लूटा गया। दुग्ध पाउडर सादी और मनोहरपुर ग्राम के बीच जंगल में पड़ा मिला है, जिसे पुलिस ने बरामद कर लिया। मुंबई से बेस्ट ट्रांसपोर्ट कंपनी ने ट्रक चालक सागर पांडे के साथ यह दूध पाउडर मुंबई से दिल्ली के लिए भेजा था, लेकिन मांडल के निकट यह ट्रक लावारिस मिला और दूध पाउडर गायब। इस संबंध में ट्रांसपोर्ट कंपनी की ओर से सुनील कुमार ने एक मामला मंडल थाने में दर्ज करवाया। जांच पड़ताल के बाद पुलिस ने ट्रक से गायब किया गया दुग्ध पाउडर मनोहरपुर और सादी ग्राम के जंगलों के बीच से बरामद कर लिया। राजस्थान में झुंझुनू जिले के चिड़ावा कस्बे के पिलानी बाईपास के पास श्रद्धालुओं से भरी बस अनियंत्रित होकर पलट गई, जिसमें करीब 40 से ज्यादा श्रद्धालु घायल हो गए। प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना की सूचना मिलने पर चिड़ावा थाना पुलिस एवं 108 एम्बुलेंस के साथ साथ 12 से ज्यादा निजी एम्बुलेंस भी मौके पर पहुंचे। हादसे में 25 घायलों को चिड़ावा अस्पताल से बीडी के हॉस्पिटल एवं दिल्ली तथा हिसार रेफर किया गया। 15 घायलों को प्राथमिक उपचार के बाद छुट्टी दे दी गई। अधिकतर यात्री दिल्ली और हिसार के हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा रविवार को जयपुर शहर के 142 परीक्षा केंद्रों पर कनिष्ठ लेखाकार एवं तहसील राजस्व लेखाकार संयुक्त सीधी भर्ती परीक्षा 2023 का दो पारियों में शांतिपूर्ण एवं सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। जयपुर शहर के केंद्रों पर पहली पारी में इकहत्तर दशमलव चार तीन फीसदी से अधिक अभ्यर्थियों ने अपनी मेहनत एवं किस्मत को आजमाया। जयपुर में कुल पंजीकृत सैंतालीस हजार तीन सौ पचास अभ्यर्थियों में से तैंतीस हजार आठ सौ चौबीस अभ्यर्थी परीक्षा में उपस्थित रहे, वहीं तेरह हजार पाँच सौ छब्बीस अभ्यर्थी परीक्षा में अनुपस्थित पाए गए। राजस्थान के उप मुख्यमंत्री और पर्यटन मंत्री दिया कुमारी ने राजस्थान को अपने महलों, विरासत स्थलों, इंफ्रास्ट्रक्चर एवं इको टूरिज्म आदि के लिए प्रसिद्ध बताते हुए कहा है कि ओटीएम में पर्यटन विभाग की भागीदारी ने राजस्थान में विदेशी पेशेवरों के लिए पर्यटन विकास के दरवाजे खोल दिए हैं। श्रीमती दिया कुमारी ने मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में शनिवार को ओटीएम समापन और पुरस्कार समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में बोल रही थी। उन्होंने कहा कि ओटीएम एशिया में अग्रणी ट्रैवल ट्रेड शो है। इसका आयोजन इस बार 8 से 10 फरवरी तक जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में किया गया है। राजस्थान पर्यटन को इससे काफी बढ़ावा मिलेगा। congress नेता राहुल गांधी तथा पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा ने कहा है कि केंद्र सरकार किसानों को लेकर असंवेदनशील है और उसने 10 साल के कार्यकाल में किसानों को सिर्फ ठगा है और अब उनके रास्ते में कील कांटे बिछाकर उनकी राह में अवरोध पैदा किए जा रहे हैं। श्री गांधी ने कहा कि दिन रात झूठ की खेती करने वाले 10 वर्षों में किसानों को सिर्फ ठगा है। दोगुनी आमदनी का वादा कर अन्नदाताओं को एमएसपी के लिए भी तरसा डाला। महंगाई तले दबे किसानों को फसलों का सही दाम न मिलने के कारण उनके कर्ज 60% तक बढ़ गए। नतीजा लगभग 30 किसानों ने रोज अपनी जान गंवाई। उन्होंने कहा कि धोखा जिसकी यूएसपी हो वो एमएसपी के नाम पर किसानों के साथ सिर्फ राजनीति कर सकता है, न्याय नहीं। किसानों की राह में कीले बिछाने वाले भरोसे के लायक नहीं है। इनको दिल्ली से उखाड़ फेंको, किसान को न्याय और मुनाफा congress देगी। भारतीय जनता पार्टी ने राज्यसभा के आगामी द्विवार्षिक चुनावों के लिए सात राज्यों की चौदह सीटों पर अपने उम्मीदवार रविवार को घोषित कर दिए। भाजपा के महासचिव अरुण सिंह ने एक विज्ञप्ति में बताया कि पार्टी के केंद्रीय चुनाव समिति ने बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, कर्नाटक एवं उत्तराखंड के लिए चौदह उम्मीदवारों के नाम तय किए हैं। बिहार की दो सीटों के लिए श्रीमती धर्मशीला गुप्ता एवं डॉक्टर भीम सिंह, छत्तीसगढ़ से राजा देवेंद्र प्रताप सिंह, हरियाणा से सुभाष बराला, उत्तराखंड से महेंद्र भट्ट तथा पश्चिम बंगाल से सामिक भट्टाचार्य को उम्मीदवार बनाया है। उत्तर प्रदेश से सात सीटों के लिए congress से आए R P N Singh, doctor Sudhanshu Trivedi, Chaudhary Tejveer Singh, Shrimati Sadhana Singh, Amarpal Maurya, doctor Sangeeta Balwant और नवीन जैन को टिकट दिया गया है। राजस्थान भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पीवी नरसिम्हा राव और हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न देने की घोषणा पर प्रधानमंत्री का आभार जताया है। जोशी ने कहा कि उन्नीस सौ सत्तावन में जब जवाहरलाल नेहरू ने सामूहिक खेती का प्रस्ताव रखा, इसका चौधरी चरण सिंह ने पुरजोर विरोध किया। वे गैर कांग्रेसवाद के प्रमुख प्रवर्तकों में से रहे। congress ने इन विभूतियों को भारत रत्न से वंचित रखा, लेकिन भाजपा ने सम्मान दिया। वहीं नागौर दौरे के दौरान सीएम bhajanlal sharma ने चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से सम्मानित करना ऐतिहासिक फैसला माना है। इसके लिए पीएम narendra modi का आभार भी जताया है। राजस्थान में बेरोजगार युवाओं के लिए बड़ी खुशी है। विभिन्न विभागों में तीन हजार पाँच सौ बावन पदों पर भर्ती होगी। बता दें कि उल्लेखनीय है कि लेखानुदान बजट 2024-25 में राज्य सरकार ने सत्तर हजार सरकारी नौकरियों पर भर्ती की घोषणा की थी, जिसकी क्रियान्वयन पर राज्य सरकार ने काम भी शुरू कर दिया है। मुख्यमंत्री bhajanlal sharma ने राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में कनिष्ठ सहायक के तीन हजार पाँच सौ बावन पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के आदेश दिए हैं। इससे युवाओं को रोजगार के उचित अवसर मिल सकेंगे और उनका भविष्य सुरक्षित होगा। इन पदों में गैर अनुसूचित क्षेत्र के दो हजार सात सौ अठासी एवं अनुसूचित क्षेत्र के सात सौ चौसठ पद शामिल हैं। अयोध्या में राम जन्मभूमि पर बने भव्य मंदिर में रविवार को यूपी की योगी सरकार ने रामलला के दरबार में हाजिरी लगाई। मंत्रियों और विधायकों ने यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ रामलला के दर्शन किए, पूजा अर्चना की। इस दौरान सभी बेहद उत्साहित दिखे और भक्ति भाव में डूबे नजर आए। मुख्यमंत्री योगी अपने कैबिनेट मंत्रियों और विधायकों के साथ करीब दो घंटे तक ram mandir में रहे। इनमें एनडीए के अलावा रालोद, बसपा और congress विधायक भी शामिल रहे। कई मंत्रियों और विधायकों के परिवार वाले भी साथ रहे। इस दौरान जगह-जगह पर फूल बरसाकर मंत्री विधायकों का स्वागत किया गया। राम जन्मभूमि के गेट नंबर 11 से 10 बसों में आए विधायकों और मंत्रियों को एंट्री दी गई।
कोरोना काल के बाद से ही बूंदी जिले में सरकारी स्कूलों में नामांकन का ग्राफ घट रहा है। Mid day meal, transport voucher सहित कई सरकारी योजनाओं के बावजूद सरकारी स्कूलों में 10 फीसदी नामांकन बढ़ाने का लक्ष्य पूरा नहीं हो पा रहा है। ऐसे में निजी विद्यालयों की ओर अभिभावकों को रुझान फिर से बढ़ने लगा है। बीते दो सालों में जिले में करीब 26,208 विद्यार्थियों का नामांकन घटा है। बूंदी जिले में कोरोना काल के दौरान दाखिले के ग्राफ ने छलांग लगाई और जैसे ही कोरोना काल खत्म हुआ और स्थिति सामान्य हुई तो सरकारी स्कूलों में दाखिले का ग्राफ गिरने लगा। जिले में सरकारी स्कूलों की संख्या 1233 है। सत्र 2022-23 में सरकारी स्कूलों में नामांकन जहां एक लाख पिछहत्तर हजार था, वहीं इस सत्र 2023-24 में घटकर एक लाख साठ हजार दो सौ छियानवे रह गया। जयपुर के सवाई मानसिंह अस्पताल में रेफरेंस की नई व्यवस्था मरीजों के लिए उपयोगी साबित नहीं हो रही है। स्थिति ये है कि मरीज व उनके परिजन अभी भी हाथ में फाइल लेकर अस्पताल में इधर से उधर घूमने को मजबूर हैं। दरअसल अस्पताल में भर्ती मरीजों के लिए अस्पताल प्रशासन ने गत दिनों ऑनलाइन व ऑफलाइन रेफरेंस की सुविधा शुरू की थी, लेकिन धनवंतरी ब्लॉक में ऑफलाइन रेफरेंस केवल general medicine, nephrology, gastrology, cardiology एवं एंडोक्राइनोलॉजी विभाग के मरीजों की ही हो रही है, जबकि ईएनटी, कैंसर, ऑर्थोलॉजी, न्यूरोसर्जरी समेत कई विभागों में भर्ती मरीजों के परिजन को रेफरेंस के लिए ओपीडी या वार्डों में चक्कर लगाने पड़ रहे हैं। हालांकि ऑनलाइन रेफरेंस की सुविधा है, लेकिन उसमें चिकित्सकों का कई घंटे इंतजार करना पड़ रहा है। ऐसे में तत्काल रेफरेंस की जरूरत पड़ने पर दिक्कत आ रही है। केंद्र के बाद अब राजस्थान सरकार भी 450 रुपए में सिलेंडर देने का राग अलाप रही है। घोषणा पत्र के अनुसार सरकार हर भाषण में इसका जिक्र कर रही है, लेकिन इस योजना के तहत सिलेंडर पाने को लोग खूब पापड़ बेल रहे हैं। कागजी खानापूर्ति का आलम यह है कि यदि घर में लैंडलाइन फोन और फ्रिज भी हुआ तो उस घर की रसोई का खाना उज्ज्वला के सिलेंडर पर नहीं पकेगा। ज्यादातर घरों में पहले से ही गैस सिलेंडर है। इस शर्त के मुताबिक खाद्य सुरक्षा योजना के परिवार भी उज्ज्वला गैस सिलेंडर लेने से वंचित हो रहे हैं। सरकार की ओर से अब उज्ज्वला का सिलेंडर 450 रुपए में देने के लिए उज्ज्वला दो योजना शुरू की गई है। गुड़ा चंद्र जी दो तीन दिन पहले तेज हवा के साथ हुई मावठ के दौरान खेतों में आड़ी पड़ी गेहूं की फसल जस की जस पड़ी है। वहीं मिट्टी में नमी होने से गेहूं के दाने के खराब होने की आशंका है, क्योंकि आड़ी पड़ी फसल से मिट्टी को धूप नहीं लग पा रही है। ऐसे में गेहूं के फफूंदने की भी आशंका है। तेज हवा से कस्बे सहित आसपास के आमलीपुरा, तिमावा, ढहरिया, बाड़ा, राजपुर, घाटोली आदि गांवों में गेहूं की फसल आड़ी पड़ी हुई है, जिससे गुणवत्ता पर असर पड़ेगा। किसान बनी मीना, प्रेम सिंह मीणा, आमलीपुरा, मुथरेश मांचड़ी ने बताया कि तीन दिन पहले बारिश व हवा के कारण गेहूं की फसल खेतों में आड़ी पड़ गई थी।
किसानों के दिल्ली कूच के आह्वान को लेकर bjp किसान मोर्चा के राष्ट्रीय मंत्री राम नरेश तिवारी ने जयपुर में कहा है कि जो लोग धरना प्रदर्शन करते हैं वो किसान नहीं होते हैं। ये लोग राष्ट्र के प्रति चिंतन व विचार नहीं करते। इन लोगों की व्यक्तिगत आकांक्षा पूरी नहीं होती है, ये उसके लिए कार्य करते हैं। दरअसल bjp किसान मोर्चा के राष्ट्रीय मंत्री राम नरेश तिवारी रविवार जयपुर में प्रदेश bjp कार्यालय में बोल रहे थे। राम नरेश तिवारी ने कहा कि मोदी सरकार ने हमेशा किसानों के हित में काम किए हैं। हमने कभी किसानों के से झूठे वादे नहीं किए, हमने जो कहा उसे करके दिखाया। जैसलमेर के विख्यात मरु महोत्सव में केवल 10 दिन का समय शेष रहा है, लेकिन यहां एक भी बैठक नहीं हो पाई है। गौरतलब है कि जैसलमेर में वर्षों से तीन दिवसीय मरु महोत्सव का आयोजन हो रहा है। बीते कुछ वर्षों से जिले में मरु महोत्सव को चार दिवसीय करते हुए एक दिन का कार्यक्रम पोकरण में किए जा रहे हैं और जिले में मरु महोत्सव का आगाज भी पोकरण से ही हो रहा है। बीते वर्षों में आयोजित हुए मरु महोत्सव को लेकर एक माह पूर्व ही तैयारियां शुरू कर दी जाती थी और जनप्रतिनिधियों के साथ प्रशासन की ओर से अलग अलग बैठकों का आयोजन कर तैयारियों को अंतिम रूप दिया जाता था, जबकि इस बार पोकरण में कोई कवायद अब तक देखने को नहीं मिली है। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।